हेलो गाईज स्वागत है आप सभी का हमारे एसाइनमेंट फर्स्ट में कोर्स 502 पेडागोजिक प्रोसेस इन एलिमेंटरी स्कूल्स इंट्रॉडक्शन वीडियो है आप सभी के एसाइनमेंट आ चुके हैं आपके वेब साइट पे आप जाएए डाउलोड करिए सबसे पहले हम 502 में क्या-kya हम देखते हैं देखियें हिंदी और इंग्लिछ दोनू में ट्रांसलेटड है आपके असाइनमेंट तो कोई प्राउलम नहीं होगी Assignment की Marking आपकी 30 marks किया है तो Question देखते हैं Assignment 2 में कैसे Questions है Explain with suitable examples of four processes of observational learning How does imitation helps in observational learning और में है Compare the subject-centered approach and competency-based approach Write any two advantages and limitations of these approaches What are the characteristics of project method? What are its advantages and limitations? तो देखिए 30 marks से आपके assignment है 502 जिसमें First assignment में आपको दो Question है दोनों में और का option है Second assignment में भी आपको दो Question मिलेंगे How do you plan to organize your classroom space to make it learner friendly अपने कक्षा कक्ष को अधिगम अनुकूल बनाने है तू आप क्या योजना तियार करेंगे तो 500 सब्द में आपको इसे लिखना है इससे related answers में कुछ दिनों में आप सभी के लिए जल से जल लाने का कोशिश करूँगा ये एक information video है ताकि आपको पता चल जाए कि आपके assignment आ चुके हैं और उसमें कौन-कौन से question से आपको पता चल सके देखिए assignment 3 है इसमें assignment 3 में मातर एक question है यह question आपको 1000 words में लिखने है यानि 1000 सब्द यानि पहले दोनों assignment आपको 500 words में और third assignment में only one question है जो आपको 1000 words में लिखने है तो यह था हमारा assignment number 502 तो उमीद करता हूँ कि आप तक यह वीडियो अच्छे से पहुंच जाएंगी और आप भी जरूर से जरूर शेयर करेंगे आगे अगर इससे कोई भी question हो तो हमें कमेटर भी को जल से जल प्रोवाइड करा दूँगा आपके चैनल तीज ट्यूपे तो डियलेट के सबसे तीज अपडेट्स के लिए हमाने चैनल से जूड़े रहे धन्यवाद जय हिंद